आज इस कार्यक्रम की शुरुआत में ही मुझे हिंदी के मशहूर व्यंग्यकार दिवंगत शरद जोशी याद आ रहे हैं। शरद जोशी एक बार बिहार गए। संयोग ऐसा था कि उस समय बिहार में मैं था। नवभारत टाइम्स के अपने कार्यकाल के दौरान की बात मैं कर रहा हूँ। उन्होंने किसी अपने वक्तव्य में और बाद में लिखा भी, नर्वस जो शब्द है, अंग्रेजी का नर्वस होना, घबरा जाना, परेशान होना, इसको बिहारी लोग, बिहार के रहने वाले लोग भोजपुरी अंदाज में कैसे बोलेंगे, इस पर एक नया शब्द निकाल दिया हिंदी में, और वो शब्द था नरभसा जाना। और नवभारत टाइम्स में कहीं लिख भी दिया, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। और नरभसा जाना हिंदी में इतना पॉपुलर हुआ कि अंग्रेजी में भी लोग इस्तेमाल करने लगे। कई बार तो टेलीविजन में अभी भी इस्तेमाल हो जाता है। तो दोस्तों, आज मैं इसी नरभसा जाने का इस्तेमाल कर रहा हूं और मेरा यह सवाल है, क्या हमारी मजबूत सरकार, इतनी ताकतवर सरकार जो प्रचंड बहुमत में है, वो इतनी नर्वस आ गई है कर्नाटक के चुनाव के बाद, Rahul Gandhi की अमेरिका यात्रा के बाद, विपक्ष की एकता की जो गुहार है या जो आह्वान है और जो उसके लिए एक कवायद भी चल रही है, मेहनत भी चल रही है, आ, पटना में आ, एक, एक बड़ा यूनाइटेड शो भी उन लोगों का होने जा रहा है, तो क्या इन चीज़ों से वाकई मौजूदा सरकार, भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली, नरेंद्र Modi जी और अमित शाह जैसे ताकतवर नेताओं की अगुवाई वाली सरकार क्या वाकई नर्वस आ गई है? वैश्विक स्तर पर एक बड़ी घटना घटती है कि Twitter, Twitter जो एक माइक्रो ब्लॉगिंग जो एक प्लेटफॉर्म है, एक बहुत बड़ा सोशल मीडिया का एक नेटवर्क है, और उस पर जो उसके जो CEO रह चुके हैं, को फाउंडर रह चुके हैं Jack Dorsey, उनका एक बयान आता है और बयान भी पूछने के क्रम में वो देते हैं और वो उसमें बताते हैं कि भारत में जिन दिनों किसान आंदोलन चल रहा था, और वो भी भारत पर एकदम केंद्रित होकर वो नहीं बोलते, जब सवाल आता है तो एग्जाम्पल में, उदाहरण में देते हैं। और देखिए, Jack Dorsey पहले अमेरिका से लेकर के और दुनिया के कई देशों की आलोचना कर चुके हैं। ये कोई नई बात उनके लिए नहीं है कि भारत की आलोचना केवल कर रहे हैं एकदम अलग थलग करके। तो उन, उस, उस क्रम में वो बता देते हैं, रिवील कर देते हैं रेदर, कि जिन दिनों किसान आंदोलन चल रहा था भारत में, उन दिनों भारत की सरकार ने Jack Dorsey जो उस समय को आई मीन उसके CEO थे, Twitter को लगातार धमकियाँ दे रहा था उसके प्रशासन को और प्रशासन ये कह रहा था आ, कि आप Twitter पर ऐसे लोगों के अकाउंट जो हैं सस्पेंड कीजिए, बंद कीजिए, जो लगातार किसान आंदोलन के समर्थन में लिख रहे हैं, बोल रहे हैं, और इस तरह की बातें करने वाले लोगों को हरगिज बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि ये गलत बयानी कर रहे हैं वगैरह वगैरह। इस तरह की बातें सरकार की तरफ से मैसेज दी गई और ये भी कहा गया, लिस्ट दी गई कि इतने लोग, इतने संख्या संख्या भी दी गई। और उसके बारे में Jack Dorsey साहब ने जो बातें कही हैं और जो रिवील किया था Twitter ने, उसमें जो, जो आंकड़े अभी छप कर आए हैं वो ये है कि 2021 में 1200 अकाउंट जो कथित खालिस्तान लिंक के थे, ऐसा सरकार ने माना कि उनको आप हटाइए। इसके पहले 250 लोगों के अकाउंट खत्म करने की बात की गई थी। इसके इसके साथ ही 2021 में भारतीय जनता पार्टी के दो बड़े नेता, दो बड़े प्रवक्ता, एक तरह से IT cell के जो इंचार्ज अमित मालवीय हैं और पार्टी के मशहूर प्रवक्ता संबित पात्रा, इन लोगों ने बाकायदा Twitter को, Twitter के बारे में जो बातें कही, जो उस पर आरोप लगाए, गंभीर आरोप लगाए, उसको प्रोपेगेंडा मटेरियल कहा, उसको बहुत सारी अनाप शनाप बातें कही गई। तो Twitter के मैनेजमेंट ने उन लोगों को टैग करके और उन चीजों को सामने ला दिया, सब सब कुछ प्रचारित कर दिया, प्रसारित कर दिया। इससे भी नाराजगी हुई। इसके बाद धमकी दी गई Twitter को कि अगर आप अपनी इन हरकतों को और जो हम लोग कह रहे हैं, सरकार जो कह रही है उसको नहीं मानेंगे तो आपके लोगों पर छापे डाले जाएँगे, उनकी गिरफ्तारी कर दी की जाएगी और आपके दफ्तरों को काम नहीं करने देंगे। और वही हुआ। हुआ ये कि गुड़गांव और दिल्ली में वाकई छापे पड़े, काम तो चलता रहा Twitter का, लेकिन छापे पड़े। और ये ऑन रिकॉर्ड है कि स्पेशल ब्रांच ने वहाँ पर गुड़गांव और दिल्ली में दोनों जगह Twitter के दफ्तर पर छापेमारी की, ये ऑन रिकॉर्ड है दोस्तों। तो ये जो पहलू है जो सामने आया है Jack Dorsey का, इसको लेकर इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन जिस तरह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दिया है। एक तरफ तो 2018 में जब Jack Dorsey इंडिया आए, उनका खैर मकदम किया गया था, जबरदस्त खैर मकदम किया गया है सरकारी स्तर पर भी। लेकिन हमारे जब नेता जाते हैं विदेश में, बड़े नेता, तो वो तमाम बड़े-बड़े दफ्तरों में जाते हैं जो इस तरह के प्लेटफॉर्म्स हैं, चाहे वो Facebook हो या अन्य प्लेटफॉर्म्स हों, उनके दफ्तर चले जाते हैं। पहले के प्रधानमंत्री ऐसा नहीं करते थे, पहले के बड़े राजनेता ऐसा नहीं करते थे, लेकिन इनके इस्तेमाल के लिए, इनके उपयोग के लिए ऐसा लगता है कि भारत की मौजूदा सरकार का हर बड़ा जो जो ओहदेदार है वो लालायित है, और जब वो उनकी बात हूबहू नहीं मानते तो आप उनको धमकी देते हैं, उनको आप कहते हैं कि आप बंद कीजिए। और दूसरी बात जो बहुत ही चिंताजनक बात है, चिंताजनक ये बात है कि पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया को, खासकर टीवीपुरम को लगा दिया गया जैसे ही Jack Dorsey का बयान आया कि इसको काउंटर किया जाए। और वो जिस तरह की भाषा में बोल रहे हैं टीवीपुरम के एंकर्स, वो भाषा पत्रकारिता की भाषा नहीं हो सकती। ऐसा लगता है कि ये सारे के सारे जो प्लेटफॉर्म्स हैं ग्लोबल लेवल पर ऑपरेट करने वाले, सभी सिर्फ और सिर्फ इंडिया की जो मौजूदा सरकार है उसी पर फोकस है, उसी पर एक केंद्रित है कि इनके खिलाफ हम कैसे प्रोपेगेंडा करें। सवाल इस बात का है कि अपने देश में जब सच को भी बोलने में इतना ज्यादा जोखिम है, सच बोलना भी जब इतना जोखिम है, पत्रकार, लेखकों, बुद्धिजीवियों की गिरफ्तारियां, उनके ऊपर छापेमारियां, उनके ऊपर केसेस, उनके ऊपर अनाप शनाप आरोप, तो ऐसे दौर में अगर कोई इंटरनेशनल ग्लोबल जो मीडिया इस तरह के प्लेटफॉर्म्स हैं, माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म्स हैं, जो सोशल मीडिया के अन्य प्लेटफॉर्म्स हैं, सोशल नेटवर्किंग के, अगर उन पर पूरी दुनिया में कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं, चाहे वो कोई भी मुल्क हो, तो इसमें क्या दिक्कत है? डोनाल्ड ट्रंप का अकाउंट भी एक समय उनके राष्ट्रपति रहते हुए उसके बाद भी बहुत सारा Twitter ने ऑब्जेक्शन उठाए थे, बहुत सारे एक्शंस भी लिए थे, हमने ये भी देखा है। हम Twitter को डिफेंड नहीं कर रहे हैं, Facebook को डिफेंड नहीं कर रहे हैं, लेकिन मेरा यह कहना है कि अब Twitter के एक एक ऐसे कदमों की भी आलोचना की जा रही है जैसे लगता है कि राष्ट्र की आलोचना कर दिया Twitter ने। अगर Twitter ने किसान आंदोलन में उन लोगों को भी अपना अकाउंट ऑपरेट करने दिया, उन लोगों को भी अपनी बात कहने दी जो लोग किसान आंदोलन के पक्ष में थे और किसान जो किसान जो कृषि कानून थे तीन, उनकी आलोचना कर रहे थे, तो इसमें क्या बुराई है? ये तो अभिव्यक्ति की आज़ादी है। एक और दिलचस्प मामला आया, कुछ लोगों ने जिनमें भारतीय थे और उन्होंने एक पोस्टर थमा दिया Jack Dorsey के हाथ में और उस पर जो लिखा था कि ब्राह्मणवादी वर्चस्व का आ, सफाया होना चाहिए, यानी ब्राह्मणवादी जो वर्चस्व है उसको वो अच्छी चीज नहीं है, उसको खत्म होना चाहिए, कुछ इस तरह का पोस्टर था। इस पर जो है पूरे के पूरे टेलीविजन चैनल, उस समय तो उन्होंने कुछ नहीं कहा, कल मैंने देखा टेलीविजन चैनल इस पर कूद पड़े, वाह ब्राह्मणवादी वर्चस्व के खिलाफ क्यों Jack Dorsey ने उस समय बात कही थी, क्यों वो पोस्टर उठाए थे, अरे इसमें क्या बुराई है? क्या इसका मतलब यह है कि टीवीपुरम इस देश का वो ब्राह्मणवादी वर्चस्व के पक्ष में है? अगर है तो उसको डिक्लेयर करना चाहिए कि देश का जितना टेलीविजन चैनल है वो सारे ब्राह्मणवादी वर्चस्व के साथ हैं या ये चाहते हैं कि वो बना रहे।
कितनी शर्मनाक बात है कि जो जो बिल्कुल अमानवीय है, जिस तरह से ब्राह्मणवादी वर्चस्व का पक्ष लिया है टीवीपुरम ने, वो बताता है कि किस तरह भारतीय संविधान के खिलाफ काम कर रहा है ये। आप समता के खिलाफ हैं, इसका मतलब आप डेमोक्रेसी के खिलाफ हैं, आप लिबर्टी के खिलाफ हैं, आप बंधुत्व के खिलाफ हैं। क्यों एक जाति के मूल्य, और जाति भी केवल जाति के लोग नहीं बल्कि मूल्य, विचार, विचारधारा, दार्शनिक दार्शनिक जो पृष्ठभूमि है, उस पूरे समुच्चय की जो पूरी की पूरी जो एक तस्वीर उभरती है, जो चिंतन उभरता है, आप उसका एक तरह से पक्ष ले रहे हैं। तो Jack Dorsey ने क्या ऐसा गलत किया? अब ये भी एक मैंने देखा कि कुछ लोग, कुछ टेलीविजन चैनल के बड़े एंकर्स अपने तथाकथित, वो पूछ रहे हैं कि ये क्या बात है, किसान आंदोलन के नेता कह रहे हैं कि उनका अकाउंट भी खत्म किया गया था। किसका किया गया था? बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ था, हमारा तो नहीं हुआ था। फिर कोई कह रहा है कि पत्रकार की गिरफ्तारी हुई थी, किसी ने कह दिया, किसी, किसी किसान नेता ने कि पत्रकारों की गिरफ्तारी हुई थी, किसी ने कह दिया कि पत्रकारों के अकाउंट जो है वो सस्पेंड किए गए थे। इस पर सरकार की तरफ से जो प्रवक्ता हैं वो कुछ बोले, उसके पहले टीवी एंकर्स कह रहे हैं कि बिल्कुल झूठ बात है, किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई, किसी से कुछ नहीं पूछा गया, किसी का अकाउंट सस्पेंड नहीं किया गया किसी पत्रकार का। तो दोस्तों, हमने ऐसे ही एक पत्रकार की खोज की, और भी पत्रकार हैं जिनके साथ ऐसी कार्रवाई हुई, लेकिन एक मशहूर पत्रकार जो लेखक भी हैं, जिनकी किताब आ चुकी है, जो काफी मशहूर हैं Indian Institute of Mass Communication से, उन्होंने जर्नलिज्म में पाठ्यक्रम के साथ जर्नलिज्म में उन्होंने अपना डिप्लोमा लिया है। ऐसे ही एक पत्रकार मनदीप पुनिया से हमने बात की। और मनदीप, आप हमारे साथ जुड़े, बहुत अच्छा लगा हमें। आप ये बताइए कि बहुत सारे चैनल और उन पर बैठे हुए कुछ नेता भी ये दावा कर रहे थे, कल मैं सुन रहा था कि भाई किसी भी पत्रकार का अकाउंट जो है किसान आंदोलन के दरमियान सस्पेंड नहीं हुआ, किसी पर किसी तरह से अभिव्यक्ति की आजादी की रोक नहीं लगाई गई, किसी भी व्यक्ति की गिरफ्तारी नहीं हुई, किसी पर कोई केस नहीं हुआ। ये सब झूठ है जो किसान नेता डिफेंड करना है Jack Dorsey के बयान का, और किसान आंदोलन के कुछ नेता इस तरह की बात कर रहे हैं कि भारतीय पत्रकारों के साथ भी उत्पीड़न की घटना हुई। तो ये क्या गलत है, आप ये बताइए।
हमारे देश की सबसे बड़ी त्रासदी तो ये है कि हमारे जो पत्रकार हैं, वो जो पीड़ित हैं, उनके मुँह में शब्द ठूस के उनको झूठा साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। एक तरफ तो ब्रेकिंग पॉइंट्स जैसे पत्रकार हैं, जो उनके पत्रकारों ने एक ताकतवर आदमी से, एक ताकतवर सत्ता कैसे उसको इस्तेमाल कर रही थी, उसके ऊपर दबाव बन रही थी, उसके ऊपर सच उगलवाया। दूसरी तरफ हमारे पत्रकार अंजना ओम कश्यप ने राकेश टिकैत को झूठा साबित करने की कोशिश की Twitter अकाउंट्स के मामले में, या फिर वो जब राकेश टिकैत ने पत्रकारों की बात कही तब भी उन्होंने साफ उन्हें झूठा साबित करने की कोशिश की कि किसी भी पत्रकार की गिरफ्तारी हुई नहीं, जबकि मेरी 30 जनवरी को गिरफ्तारी हुई, 30 जनवरी 2021 को सिंघू बॉर्डर से शाम साढ़े छः बजे गिरफ्तारी हुई और मुझे 3 फरवरी को मुझे छोड़ा गया। मैं तिहाड़ जेल में रहा और लेकिन अंजना ओम कश्यप ने वहाँ पर खुले खुले तौर पर यह चैलेंज किया कि किसी भी पत्रकार की गिरफ्तारी नहीं हुई और Twitter अकाउंट्स पे भी उन्होंने राकेश टिकैत को झूठा साबित करने की कोशिश की, जबकि जो संयुक्त किसान मोर्चा का ऑफिशियल Twitter हैंडल था किसान एकता मोर्चा, उसी के अकाउंट को भी बंद किया गया इंडिया में। रवि सिंह खालसा जो खालसा एड के जो संस्थापक हैं उनके Twitter अकाउंट को बंद किया गया, ट्रैक्टर टू Twitter के अकाउंट को बंद किया गया। और एक मज़ेदार फैक्ट ये भी है कि आज तक ने ट्रैक्टर टू Twitter अकाउंट पर डेफेमेशन का केस भी फाइल कर रखा है और वो इसलिए फाइल कर रखा है कि जिस जिस किस्म की पत्रकारिता आज तक किसान आंदोलन में कर रहा था, जिस किस्म से वो नफरत फैला रहा था किसानों के खिलाफ, उनको गुंडे मवाली बोल रहा था, उसको लेकर ट्रैक्टर टू Twitter लगातार छोटी छोटी वीडियो बना बना के डाल रहा था और उनके एंकर्स को एक्सपोज कर रहा था। उसके बाद डेफेमेशन फाइल किया गया ट्रैक्टर टू Twitter पे। तो ये सब ये ये फैक्ट्स ही हैं, आप जाके चेक कर लीजिए। अब हो सकता है कि अंजना ओम कश्यप को मैं पत्रकार ना लगूँ, लेकिन उसी टाइम पे जो जितनी भी हमारी पत्रकारों की संस्थाएं उन्होंने स्टेटमेंट भी जारी किया, एडिटर गिल्ड ने स्टेटमेंट जारी किया था, प्रेस क्लब ऑफ इंडिया ने स्टेटमेंट जारी किया, डब्ल्यूपीआई ने जारी किया। इसके अलावा बहुत सारे पत्रकारों ने जाकर दिल्ली पुलिस हेडक्वार्टर पर जाकर प्रदर्शन किया। मेरी पढ़ाई है वो Indian Institute of Mass Communication से हुई है और मैं पिछले छः सात साल से पत्रकारिता कर रहा हूँ। अलग अलग संस्थानों में मैंने काम किया है मीडिया के। खुद मैं इंडिया टुडे जो ग्रुप है जिसका आज तक चैनल है उसमें भी काम कर चुका हूँ। फिर भी पता नहीं क्यों अंजना ओम कश्यप को ज़रूरी नहीं लगा कि वो ये कह सकती कि हाँ किसान आंदोलन में मनदीप पुनिया की गिरफ्तारी हुई थी, धर्मेंद्र सिंह की भी गिरफ्तारी हुई थी, उनको बाद में रिहा कर दिया गया। पंजाब के बहुत सारे पत्रकारों को एनआईए के नोटिस गए।
तो दोस्तों, आपने मनदीप पुनिया को देखा जो स्वयं हिरासत में लिए गए थे, गिरफ्तार हुए थे। एक और पत्रकार की को हिरासत में लिया गया था, धर्मेंद्र सिंह, उनको बाद में छोड़ा गया। और भी बहुत सारे पत्रकारों को लाठियां लगी थीं, हम किसको किसको गिनाएं, लेकिन टीवीपुरम के लिए ये कोई घटना नहीं है। और कल, यानी कल का मतलब मंगलवार की शाम, Jack Dorsey के बयान पर जिस तरह की चर्चा हुई टेलीविजन चैनलों पर भारत के, वो अशोभनीय है। लेकिन इसके बावजूद मैं अप्रिसिएट करूंगा कि भारत के अखबारों में, खासकर अंग्रेजी के अखबारों में सवालात भी उठाए गए और एडिटोरियल भी लिखे गए कुछ अंग्रेजी के अखबारों में, और कहा गया कि Jack Dorsey ने जो सवाल उठाए हैं उनको एड्रेस करने की जरूरत है। इसलिए दोस्तों, मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वो हमारी गवर्नमेंट है, सबकी गवर्नमेंट है, लेकिन किसी पार्टी का नेतृत्व जो सरकार के अधीन होता है, स्टेट और गवर्नमेंट दो अलग-अलग चीजें हैं। गवर्नमेंट का मतलब जो पॉलिटिकल जो रिप्रेजेंटेटिव हैं गवर्नमेंट चलाने वाले, वो एक तरफ हैं और इंडियन स्टेट एक तरफ है। तो जो अभी गवर्न कर रहे हैं लोग, जो जिनकी एक राजनीति है, जिनका एक सोच है, हमारी असहमति उससे हो सकती है। इसका मतलब ये नहीं कि हम भारत के या भारतीय स्टेट या भारत की जो पूरी की पूरी जनता है उसकी कोई आलोचना कर रहा है, बिल्कुल नहीं। कई बार ये भ्रम पैदा करने की कोशिश मीडिया करता है, खासकर टीवीपुरम् करता है कि सरकार की आलोचना अगर कर दी तो आपने भारतवर्ष की आलोचना कर दी, आपने इंडिया को डिफेम किया है। अब जैसे उदाहरण के तौर पर Rahul Gandhi ने अमेरिका में अगर प्रधानमंत्री Modi की आलोचना की, प्रधानमंत्री Modi की अगुवाई में चल रही सरकार संवैधानिक संस्थाओं को कैसे कुंद कर रही है इसकी बात की, तो लोगों ने कहा ये भारत की निंदा है, ये भारत की आलोचना है। तो ये एक बहुत ही गैरवाजिब चिंतन है, बहुत ही बेतुका एक सोच और समझ है, और ये समाज में दुष्प्रचारित करने के लिए किया जा रहा है कि सरकार की आलोचना का मतलब देश की आलोचना, सरकार की आलोचना का मतलब सरकार की आलोचना, देश सरकार का पर्यायवाची नहीं है। तो दोस्तों, इन विषयों के साथ मैं एक पहलू और उठाकर अपनी बात खत्म करता हूं। ये जो नरभसाने का जो पहलू जो मैंने शुरुआत में कही, मैंने बात अपनी कही कि क्या वाकई ये सरकार नर्वसा गई है, इसको चलाने वाले क्या नर्वसा गए हैं। अभी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने एक बहुत ही उसका जो मुखपत्र है, हालांकि वो कहते हैं कि नहीं नहीं हमारा मुखपत्र नहीं है, लेकिन जब जरूरत होती है तो मुखपत्र कह भी देते हैं। तो Organiser के एडिटो एडिटर साहब ने, जो आ, केतकर साहब हैं, प्रफुल्ल केतकर, उन्होंने तेईस मई के अपने एडिटोरियल में जो बातें लिखी हैं वो बहुत ही हैरतअंगेज हैं। कर्नाटक चुनाव के बाद ये बातें जो सामने आई हैं कि Modi जी का जो आकर्षण है, Modi जी का जो मैजिक है, उनका जो करिश्मा है, वो हर जगह काम नहीं कर पा रहा है। हिंदुत्व की जो राजनीति है वह भी हर जगह काम नहीं कर रही है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ, वो बताते हैं अपने एडिटोरियल में, जो उन्होंने कहा है उसका लबो-लुबाब मैं आपके सामने रख रहा हूं कि 2024 के कॉन्टेक्स्ट में वो ये बात कह रहे हैं लोकसभा चुनाव के, कि अनेक राज्यों में देखा गया है कि स्थानीय जो नेतृत्व है, जो रीजनल लेवल पर जो लीडरशिप है, स्ट्रांग नहीं है, डिलीवरी सिस्टम ठीक नहीं उनका है, विकास कार्यों में, प्रगति के कामों में उन्होंने काम ज़्यादा नहीं किया है, उनकी बेइज्जती भी हुई है। अब जैसे कर्नाटक में आप जानते हैं, वहाँ तो बहुत बुरा हाल था, वहाँ तो करप्शन के चार्जेस थे, कमीशन के बारे में परसेंटेज बता दिया गया था। ये मैं अपनी बात बता रहा हूँ जो उन्होंने कहा है कि जिसकी वजह से ये काम नहीं हो पा रहा है, ये कहकर कि Modi जी के करिश्मे और हिंदुत्व की विचारधारा से चुनाव जीता जा सकता है, डबल इंजन काम नहीं कर रहा है। ये बात लगभग अपने शब्दों में मिस्टर केतकर ने कही, अपने शब्दों में।
तो कहीं ना कहीं RSS भारतीय जनता पार्टी को ये सजेस्ट कर रहा है या निर्देशित भी कर रहा है कि आपको नए रास्ते की तलाश करनी पड़ेगी अगर 2024 जीतना है तो। कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी में RSS के इस तरह के विचारों, इस तरह की धारणाओं या इस तरह के ऑब्जर्वेशन से लेकर को लेकर कहीं ना कहीं घबराहट है, बेचैनी है। मुझे लगता है कि अगले सप्ताहों में जरूर कुछ नया देखने को मिलेगा देश में। वो क्या देखने को मिलेगा, जब दिखेगा तो हम आपको जरूर बताएंगे। कोशिश करेंगे कि उसके पहले भी कुछ बताएं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।